वाहि गुरु जी का खाल साथ वाहि गुरु जी की फत्य है सलोक अगम अगाद पार ब्रह्म सोए जो जो कह सो मुकता होए सुआउ सासंग जी चल रही लड़ी वार वचार पावन गुर्बानी स्री सुखमनी सहब जी दी पावन अंग दोसोक हत्तरते तानुगरु अर्जन देव सहब जी किर्पा का रेहन सत्वी अस्टपदी प्राराम बोई है अगम अगाद वो पार ब्रह्म पापां पुन्नातों परे पार ब्रह्म सोए सार्यानी परोख अपरोखो के पलन करनवाडा व्यापकसरू प्रमेशर अगम अपहुंचते अगाद बेंत डूंगा है जो जो जी वुजदे नामताई कहे कि ये कहना पावजपना करदा है ओहो ओहो ही मुगतीनू प्रापत हुंदा है सोन मीता नानक बिनवनता साद जना की अचरज कथा सद्गरु जी बिनवनता बेंती पूरवक कतन करे हन कहे मीता मित्रा सोन तू सुनना कर साद स्रेष्ट जना पुरखां दी अचरज कि ये अचरज अनुखी पाव अस्चरजता वाली कता है जना ने अपने मानू साद साद दिया है संगतानी एकतरता करकी साद बन जान दे हन उनना दी अचरज कि ये अस्चरज कता सर्वन कर अस्ट पदी साद के सांग मुख उजल होत साद सांग मल सगली खोत सादुगां दी संगत करके लोग पर लोग वेच मुँ उजल निर्मल उन्दा अन्तेह करन वकारां तो रहतो के उजला हो जान्दा साद सांग के ये सादुगां दे सांग मिलने करके सारी पापां रूप मेल खोत कि ये खोई जान दी या ना सो जान दी साद के सांग मिटै अबे महान साद के सांग प्रगटै सुगे आन सादुगां दी संगत करके देदा अबमान हंकार मिट जान दा ना सो जान दा सादुगा दी संगत नाल मिलने करके सो नाम स्रेष्ट ग्यान सरूप दा प्रगटे के ये प्रकाश उन्दा साद के संग बुझ जै प्रब नेरा साद संग सब होतन बेरा सादुगा दी संगत करके प्रब के ये हरी वाह गुरू नेरा नेरे बुझ लईदा जान लईदा पाव निरना करके सरूपनू समझीदा है साद सांग किये साद संगत करके सारे जनमा जनमातरां दे करमा दा नबेरा किये नबेरा हुंदा साद के सांग पाए नाम रतन साद के सांग एक उपर जतन सादू दी संगत करके जीव नाम रूप रतन पमदा है सादू दी संगत करके एक मान उपर की उते काबू करन्दा जतन उद्दम करीदा है साबतों उते जो एक हरी पर मेशर है उस दी प्राप्तीदा जतन उद्दम करीदा है साद की महमा बरने काउन पराने नानक साद की सुबा प्रब माहे समाने अजिहा कौन के ये केडा प्राना तारी जीव है जो सरेश्ट जनादी महमा वडियाई बरने वर्नन कर सकदा है साथ गुरू जी कतन कर दे हन के साद महात्मा जनादी सुबा वडियाई प्रब हरी वाह गुरू माहे के ये वेचही समानी समाई पाव मिली वहिया साद के सांग अगोचर मिले साद के सांग सदा परफुले सादू दी संगत करने करके जो अगोचर इंद्रियां करके अविशे पाव इंद्रियां तो परे जो हरी है जो नेतरा नड़ वेख्या नी जानदा उसता मातर ब्रहम प्रापत हो जानदा है सादुगा दी संगत करके मानदा हमेशा पर फुल्ले खिड जानदा साद के सांग आवे बस पंचा साद सांग अमरत रस पंचा सादुगा दी संगत करके पंजे काम क्रोद लोब मोहंकार वासवेच आ जान्दे हन सादुगा दी संगत करके अमरत मृत्युत नो रहत करने वाले नाम रस दे अनांदनू पुंचा हुंदा मानी दा पोगी दा है साद संग हुए सब की रेन साद के संग मनोहर बेन सादुगां दी संगता ये फ़ल है के मान सारे यां दी चर्न तूडी हो जान्दा पाव निमरता विचा जान्दा सादु दी संगत करके जीव मनोहर संदर बैन बचन बोल्दा है पाव हितकारी प्यारे बचन बोल्दा है साद के सांग न कत हूंतावै साद सांग अस्थित मन पावै सादुगां दी संगत करके मन किसे कामी क्रोधियं दी कुछ संगत विच नहीं दौड़दा सादुगां दी संग करके मन अंतिश करन अस्थित इस्थितिनू पालेंदा साद कैसांग मायाते पेन साद सांग नानक प्रबसु परसन सादुआ दी संगत करके मायातों पेननर लेप पावस तंतर हो जाना साद गुरु जी कतन करदे हन के साद संगत साद संगत करन वाड़यां ते प्रबु हरी वाह गुरु परसान पली परकार परसान खोशो जान दे उसन उन्नानू चर्ना नाल मेलदा है साद सांग दुसमन सब मीत साद कैसांग महापनीत साधुगा दी संगत करने करके सारे दुष्मन वेरी मीत मित्तर बन जान्दे हन साधुगा दी संगत करके अविद्या आद मेल उत्तरने कारन महा वड़ा पापी वी पनीत पवित्तरो जान्दा सत संगत करके महा पनीत वईदा साद सांग के सेव नहीं बैर साद के सांग ना बीगा पैर साद मांदी संगत करने करके किसे नालवी वैर दुश्मनी नहीं रेंदी संतां दी संगत करके कदे बीगा टेड़े रस्ते पावक संगत विच पैर चर्न नहीं चाल दे मन्दा संकल्प रूपी पैर बुरे पासे नहीं जान्दा साद के संग नाहीं को मन्दा साद संग जानने परमानन्दा सादुगा दे संग करके कोई भी मन्दा बुरा संकल्प परतीत नहीं उन्दा सादुगा दी संगत करके परमानन्दा महां सुक्स रूप वाहिगरू नू जान लेंदा है साद के सांग नाही हो ताप साद के सांग तजै सब आप सादुगां दा सांग करके हो मेंदा संताप नहीं रेंदा सादुगां दे सांग करके सारा दे अदे आसदा आपा पाव तजेक ये शड़ जाईदा आपे जानने साद बढ़ाई नानक साद प्रबू बान आई सादुगां दी बढ़ाई कि ये महमानु हरी वाहिगु आपे ही जानदा है साद गुरू जी कतन करदे हन कि स्रेष्ट जनादी प्रबू हरी वाहिगु नाल प्रीती बानाई है क्योंके हर हर जन दूई एक हैं बेव बिचार कश नाहे जलते उपजत रंग जियो जलही बिखै समाहे साद के सांग ना कब हूता वै साद के सांग सदा सुखपा वै सादुगां दा सांग करके कदे किसे जुना विच जीव नहीं तावे दौड़दा नहीं मन कदे वी विशे वकारावल नहीं दौड़दा साद सादुगां दा सांग करके हमेशा आत्मा नान्दा सुखपा वै प्रापत कर लेंदा है साद सांग बस्त अगोचर लहे सादू कैसंग अजर सहे संतांदा सांग करके अगोचर इंद्रिगां दे अविशे साथ चित अनंद सरूप रूपी बस्तूनू पालेंदा है सादू अदी संगत करके अजर ना सहरे जानवाली अजार शक्ति आत्मा नंद रूप बस्तुनू सह सहारन दी शक्ति प्राप्त कर लेंदा जो काम करोद लो मोहंकार अजार जरे नहीं जान दे इना नूमी सादुंगा ली संगत करके रोकन दा सह किये सहारा पा लेंदा साद के संग बसे थान उचे सादु के संग महल पहुचे सादु के संग करके उचे उत्तम साचखंड तुरिया पद रूपी अस्तान विच जाके बसे वस्ता है सादु के संग करके साथ महल सरूप विच पहुचे पहुच जान दा साद के संग द्रिड़ा सब तर्म साद के सांग के वल पार बरहम सादुगां दे सांग करके सारे हां तर्मा वेच हरी वाई गुरूनू द्रिड़ा के ये समझ लेंदा है पाव किसे दे तर्मनू खंडन नहीं करदा क्योंके संगत करन वाले सारे पुरुक तर्मनू द्रिड कर लेंदे हां संतानी संगत करके जीव सारे तर्म फरजन चंगी तरां द्रिड़ा पका कर लेंदा तर्म शाष्टरां सार तर्म दे दाचन कतन कीते या खिमा अहिंसा दया मृद साथ बचन तापदान सील सौज तरिशना बिना तर्म लिंग दस जान सो पहली है खिमा दूसरी है अहिंसा तीसरी है दया चौती है मृद पंजवा है साथ बचन शेवी है ताप सत्वा है दान अठ्वी है सील पाव निमरता नौवी है पवित्तरता दस्वी तरिशना तो बिना सादुगां दे संग करके केवल सिर्फ शुद बार ब्रम दे स रूपनल जुड़दा है पाव केवल मोखनू पाके हरी रूपो जानदा साद के संग पाए नाम नदान नानक सादू के कुरबान सादुगां दे सांग करके नाम रूप निदान खजाने नू प्राप्त करीदा है सादुगुरु जी कतन कर दे हन के उनना सादुगां दे उपरों असी कुर्बान बलहार जाईए साद के सांग साब कोल उदार है साद साजन मीत कुटांब निस्तार है सादुगांदा संग करके जीव सारियां कुलांदा उदारे उदार कर लेंदा देवी कुल जो आसरी संपदा इठां दबी होई सी उस दावी उदारो जांदा सादुगांदी संगत करके जीव साजन सजन मीत मित्र कुटंब परवार इतियाद के सारे अनू ही तार लेंदा है सादू के सांग सो तान पावे जिस तानते सब को वरसावे सादू दे सांग करके उस नाम रूप तान दौलत नू पौना करदा है जिस नाम रूप तानतों सारे कोई वरसावे लाब उठोना करदे है साद सांग तर्मराए करे सेवा, साद का सांग सोबा सोरदेवा साद सांग कई ए संतादा संग उन करके परलोग विछ तर्मराए पाव राजावी तर्मराजावी सेवा टहल करदा है सो जमे नरक जनक राजे ने जीवां ते तरस करके तरमराजे नो कहा सी ना पाईगुरदाह जीवार राई तरमराई नो आखे ओन सबनां दीकर बंध खलाशी करे बेनती तरमराई हों सेवक ठाकुर अबनासी साधुगांदी सत संगत करके सुरो देवा देवतिया दा राजा इंदर भी सूबा वड़्याई करदा है कि असीता अपच्छना विच फषय रेंदे अ ताहन संगत है जिनना दी वाशना मिट गई है साधुगांदी संगत करके पुर्ख सुर्देवा पाव देवी संपदा दे सहत हो की लोक पर लोक विज़ सुबा वडियाई पौंदा है सादू कै संग पाव पलाएन साद संग अमरत गुन गाएन सादू दे संग करके सारे पाव गुनाह पलाएन नप पाज जान दे सादू की जान ले है ओड तेरे मिट है पाप सब कोड कोड सादू दे संगत करके प्रमेशर दे अमरत रूप गुनाह नो गाएन गौंदा है साद कै सांग सरब थान गम नानक साद कै सांग सफल जनाम सादू आन दे सांग करके सारे यां अस्थाना विच जीव गम नदा गमता पाप जान लाइक हो जान दा तरम खांड ग्यान खांड सर्म खांड साच खांड सारे हैं विच गम कमता हो जान दी साद गुरू जी कतन कर दे हन के साद संगत करके मनुखा जनाम जीवन सफला हो जान दा जिमें मेरी पीरी दे मालक सिरी गुरू हरगोबिन साहब जी सिरी हरगोबिन पूर साहब च बिराज रेसन पाथशा जी दी हजूरी वेच बटाले दा रहन वाला पंड़त निता नंद गरड परान दी कथा सनारिया सी एक दिन कथा दे पर सांग विच पंड़त जी ने कहा के मारनो परण पुन्नी लोग पालकियां विच बैठ के अते पापी लोग दुख पोगदे हो एक साल विच पर लोग नू जान दे हन मातलोक तों परलोक श्यासी है यार जोजन है जदों कथा करनों परंट पंड़त जी बाहर आए ता उन्हा ने चार सिखानों आपसवे चर्चा करदे सुनिया एक सिखपाई सुन्दर जी कह रेसन कि जो परलोक दा रस्ता पंड़त जी ने एक साल दा दस्या है पर मैं गुरू किर्पा सदका उत्ये चार पहरां विच पाव दिन दिन विच पहुंच सकदा है दूजे से एक पाई लाला ने किहा कि चार पहर वी ज्यादा है मैं दो पहरां विच पहुंच सकदा है तीजे पाई मैया जी ने किहा कि मैं एक पहर विच पहुंच सकदा हूँ अखीर पाई नहाला जी बोले कि गुर्सिखो गुरू जी दी बखशे सदका मैं एक पाल वेची ही पर लोग पहुंच सकदा हूँ गुर्सिखा दीया एक गलां सुनके पंड़त बहुत हैरान मी होया अते शाष्टरी बचना दे वे परीत सुनके करोदत भी होया पंड़त जी ने जाके सादगुरा पास बेंती कीती के है सादगुरू जी ओ किर्पा करके दसोगे के तर्म शाष्टर चूटे हन जाँ आप जी दे सिख चूट बोल दे हन क्योंके शाष्टरा मिच पर लोक दा जो रस्ता एक साल दा लिखे होया आप जी दे सिख कह रहे हन के ऐसी पहरा जहां पलां वेची पहुच साख दे हन किर्पा करके आप ही निर्णा करो सादगुरू जी ने कहा के पंड़त जी नराज ना हो वो क्योंके तो हाड़े शाष्टर भी सचे हन अते साड़े सेख भी सचे हन फिर पंड़त ने कहा के सादगुरू जी ए दो में गल्ला के में सचियां हो साक दियां तर सादगुरा ने पाइगुर्दाश जी नो आगया दिती कि आब पंड़त जी नो इस गल्दा पेद समझा देवो सादगुरा न दी आगया पाके पाइगुर्दाश जी ने पंड़त जी नो समझा देवो कि है पंड़त जी बेद बे आथ जी ने तो हाड़े शाष्टरा वेच एक साल दा जो पैंडा दस्या है अते पुन्नी ते पापी लोकां दी गती बारे लिखिया है इहे कर्म कांड दी गाल लाखी गई है परंतु सेख पाप पौनतों परे होके आपने सद्गुरु जी दी उपाशना कर दे हन अते निश्काम होके सिम्रन कर दे हन अते पाप तां कर दे ही नहीं हन आते पौन करके फाल दी इच्छा नहीं करदे इसली गुरू जी दे सिक पुनना अते पापां तो परे हुन पुराणता केवल पाप पुनन दी ही विचार करदे हुन परन्तु सिखह दी गंता बारे पुराणा विच दर्ज नहीं है सद्गुरानी किर्पा सद्का गुर्सिखां दे नेडे जम आउदे इने गुर्सिखा अपनी इशान सार परलोक गमन कर सकदे हन परलोक विच तर्म राजवी उनना दा सत्कार करदा है पावन वाक है गुर्बानी दा नानक तर्म ऐसे चवह कीतो पवन पनीत एक जगा होर सद्गुरु फरमाँदे हन जम काल मिले दे पेट सेवक नित होई सेख सच आख रहे हन क्योंके गुरु बख्षिदा सद्का जिन्नी किसे विच सेख विच शक्ती है ओ उन्ने समय विच प्रलोक गमन कर सकदा है गुर परताब सूर्ज गरंथ दे रास शेवी विच अंसुभ विंजवें दे बोल हन सिरी नानक की सिखी महा महा महातम है जह कहां जे तक बल जिस मह हुए आवे ते तक कहना कूर अलावे इहे सुनके पंड़त जी ने कहा के साथ गुरू जी मैनू इस गालते नेश्चा के में हो सकदा ताद साथ गुरा ने कहा के हे पंड़त जी जेकर नेश्चा चाउंदे हो तां गुरू कर दी सेवा ते वाह गुरू गुर मंतर दी कमाई करो गुरू जी दा हुकम अनके पंड़त जी ने शेम ही नया तक कमाई कीती ताद सद्गुरां दी किर्पा सद्गा इसनू सारे दीपां लोआं अकाशां आते पतालां दी सारी सूजबूज प्रापत होगी फिर आप ही ये प्रतीत करन लगा कि होन मैं वी एक साल वाड़े पर लोग दे रस्ते नू पल विच तह कर सकदा है इस तरह पाई गुर्दास जी कोड़ों सिखीयत नाम सिम्रन दी महमा सुनके पंड़जी दी सारे लोकां विच पहुंच होगी पाविस्तरा पूरे गुर्दी संगत विच नाम जब के सारे थावां विच गमता हो जान दी है साद कैसांग नहीं काशकाल दरसन पेटत होत नहाल साद सरेश्ट जनां दी संगत करके मुक्ती वास्ते होर हाठ जोग तूनिगा जालता रे आद काश कोई आउखे साद ना दी काल कमाई पाव कालना नहीं करनी पेंदी ऐसे सादुगां दे दरसन दार दे पेटत मिलन सदका ही जीवन हाल अनांद प्रसान हो जान्दा है साद कैसांग कलूखत हरै साद कैसांग नर्क पर हरै सादुदी संगत करके कलूखत तुन्दा कालख वाले पाप नाशो जान्दे हन पावचारे किल्विक पापां दो मुक्तो जान्दा सादुदे संग करके नर्कांदा दुख पारवशेश करके हरै नासो जान्दा है क्योंके नर्क ना डीठड़ेया सिमरत ना राइन पादशाजी जावसा विच भी फ्रमोंदेया नमो नर्क नासे सदैवंग पर कासे साद के सांग इहां उहां सुहेला साद सांग बिचरत हर मेला सादुगा दी संगत करके इहां इस लोकते उहां होते प्रलोक विच जीव सुहेला सुखी उन्दा साद संग सादुगा दी संगत करके बिछरत के ये विच्डे होई जीवदा हरी वाहिगरू नाड मेला मिला पो जान्दा है जो इच्छे सोई फल पावे साद के सांग न बिर्था जावे जेड़ी इच्छे कामना करदा है सोई ओहो ही फल पुंदा है इच्छा चंगी उनी चाहिदी है सादुगा दे संग करके विर्थ नहीं जावे जान्दा पाव फल जरूर मिलदा है एक हरी चंद नामी राजा वेया इस दी तारा नाम दी राणी करके उस दे महल विच पूरन सोख़दा नवास सी राणी हर रोज पहर रात रहिं दी सादुगा दी संगत विच जाके गुरबानी दी कथा सुन दी सी रात संगत करके राजे दे उठन तो पहला वो आपस महला मेंच पहुच जान दी सी हर रोई दी तरह जदो राणी साथ संगत नू गई ता अचानक एक दिन अद्धी रात नू राजा जाग पया ता विख्या के राणी नजरी नहीं आरी ता मानविच सोचन लगा के राणी जरूर विशे वकारां पो गण पराई पुर्शा कोड़ गई होगी उस दिन ता राजे ने राणी दा पिछा ना की दा दूसरी रात नू उठके राणी दे पिछे पिछे तुर पया जदो राणी साथ संगत विच पहुँची राणी साथ संगत विच बैठके परमेशर दे पजन विच मगन होगी ता राजे ने राणी दी जो सोने दी खड़ाव सी वो चोक के महल विच ले आके लमारी विच राखके जिंदरा मार दिता के जदो राणी आवेगी ता पुच्छांगा के तेरी सोने दी खड़ाव किते है जदो सथ संगत दी समाबती होई ता राणी उठी बार आके जदो खड़ाव पौंड लगी ता वेख्या एक खड़ाव नहीं है दूसरी खड़ाव नाल दी नहीं है तान राणी ने साथ संगदे चरना विच बेंती की ती के संगजी मेरी खड़ाम किसे ने चोक लई है जे मेरी खड़ाम ना मिली तारा राजे ने मेनू दंड देना है तुसी किर्पा करो मेरी आप ही निमानी दी पत रिखना करो उस वेडे प्रबू प्रमेशर दे चरना दा तयांतर के अरदास कीती है की महातमा होका दिन दाया पाग पर मातमा ही महातमा रूप विच ओका दिन दाया कि किसे दी खडाम गवाची होई जड़ו राणी ने कहा के मेरी खडाम है जदो खडाम वेखी बिलकल उसे खडाम नाल दी खडाम सी राणी ने खडाम पाई ते मेला विच पहुंची जदो राजे ने वेखिया के राणी ने खडाम पाई हुई या ता राजे ने जो खडाम लमारी विच रखी सी जिंदरा मार के ओ कड़ी ताँ वेह के हरानो गया अत्य राजावी सतसंगदे प्रवाब करके सतसंगती बन गया यसे प्रकार इस साखी विच साल संगदा पदेश है के सतसंग जरूरी करना चाहिदा है सतसंगत विच्चों जिमें राणी नू इच्छा करके खडाव मिडी इसे प्रकार जो जी प्रमेशरतों कामना करदा है ओ ही फड़ पौंदा है जैसा के पाईगुरदाश जी अपनी वार दसमी दी पौड़ी शिमी विच पर मौंदे हन सुख राजे हरी चंदकार नार सुतारा लोचन राणी साद संगत मिल गावंदे राती जाय सुने गुरबानी पिछे राजा जागया अद्धी रात निखंड विहानी राणी देशन आवई मानविच वर्त गई है राणी होरत राती उठके चलेया पिछे तरल जोआनी राती पोहती संगती राजे खड़ि खड़ाओ निसाणी साद संगत आ राद्या जोडी जुडी खड़ाओ पुराणी राजे डिठा चलत एहो एहे खड़ाव है चोज विड़ाणी साद संगत विट हों कुरबाणी साद संगत विट हो कुर्बाणी पार ब्रहम साद रिध बसे नानक उदरै साद सुन RICH सादू महातमा दे रिध हुड दे विच पार ब्रहम परा रूप ब्रहम परमेशर वस्र रया सद्गरु जी कतन कर रहा हन के जो सादौं तु हरी परमेशर दा नाम सुन दे हन वो नामनू चित्विच रसाके रसे पावर साके उद्रे मुक्तुन देहन साद के सांग सुनाओ हरनाओ साद सांग हरके गुनगाओ सादुआ दे सांग करके हरी वाहिगरू दा नाम सुनना करो अते सादुआ दी संगत करके हरी वाईगरू दे गुणा नू गुणा करो साद के सांग ना मानते विसरे साद सांग सर पर निस्तरे सादुआ दी संगत करके फल प्रापत नदा के मानंत शकरंतों हरी वाईगरू विसरे पुलदा इने साद सांग सादुना दे संगत करके संसारक पर पंचतों सर पर जरूर बर जरूर निश्चे करके तर जाईदा है साद के सांग लग गया प्रब मीठा सादु के संग कट कट डीठा सादुना दे सांग करके प्रभू हरी वाहिगरू दा नाम मिठा प्यारा लगदा है सादुगां दे सांग करके कटां कटां विच व्यापक हरी वाहिगरूनू परताख करके डीठा वेखीदा है साद सांग पहे आग्याकारी साद सांग गात पही हमारी सादुगां दी संगत करने करके मान आद इंद्रेवी आग्याकारी हुकम मननवारे हो जान दे जिग्यासुआ दे मानवी साध संगत दे आग्याकारी पैक ये होई हन साधुआ दी संगत करके वाहिगरूदा आग्याकारी पाना मननवाले हो जाईदा है साध संगत करके हमारी साधी गत कलियान पैक ये होई है साद के सांग मिटे सब रोग नानक साद पेटे संजोग सादुगां दी संगत करके सारे हंकार अदक रोग मिटे मिट जान दे ना सो जान दे साद गुरू जी कथन कर रहे हन के पूरबले संजोग मिलाप करके पाव पागां करके संतां दी संगत पेटे मिल दी है संतानी संगत संजोगां करके मिल दी है क्योंके साद मिले पूरब संजोग साच रह से पूरे हर लोग साद की महमा बेद ना जानने है जेता सुने हैं तेता बखे आनने है साद महातमा दी महमा वड़ाईता वेद भी नहीं जान दे क्योंकि जितना बगतिया ने वेदा द्वारा सुनिया है तेता कि ये उतना ही बख्याने कतन कर देया जिमें कृषण जी ने गीता विच अर्जन नू उपदेश दिता है कि कर्म उपाशना ग्यानू ही वेद कतन कर दे हन जो शंतांदा तुरिया पद स्वे सम वेद स्वे अन अनपव अगम अवस्था है उसनू वेद कतन नहीं कर सकदे पर सम वेद जो दूसरे करके जानया जावे उसनू वेद कतन कर दे हन महात्मा ने स्वै अन्पव करके वाह गुरुनू जानेया वेद की कथन कर सकदे हन मोख अर्थ एहो है वेद तां चार कड़े पाणी परे होए हन पर महात्मा जना दे हिर्दे समुंदर दी नियाई बेंत हन समुंदर चों जिनने मर्जी कड़े पाणी दे परलो पर उस दा अन्त नहीं पाया जा सकदा सो महात्मा दा हिर्दा बुद्धी रूपी सिपी नाल कोई एंचवी दासदेवे नहीं दसेया जा सकदा सो साद की महमा बेद न जानने दासदे महात्मा जनन दी संगत विचे कराजा हर रोज परमेशर दी कथा सरवन करदा सी संता ने एक दिन कथा करदेयां संता दी महमा बाबत फुरमाया के वेद वी संता दी महमा नहीं जान सकदे राजे ने एह गल सुनके कहा के महात्मा जी जे संता दी महमा वेद नहीं जान दे ता होर कौन जानेगा राजा वेदां ते पावना रखन वाला सी संता ने कहा के गुरां दी बानी सही है कदेवी गुर्बानी वेच जो चीज ना ओवे उ लिखी नहीं जदों राजा बहुत ही जिदकर्न लगा कि मेरे कारता पुतरी ने मैंनु उत्र के में देवेगा पुत्र प्रावती वास्ते मैं नेकां जग पून दान करवाए पर पुत्र दी प्रावती फेर भी न वही देवतिया ने अकाश मानी रही किहा कि साथ जनम तक तेरे कर पुत्र नहीं जमना पर आप जी ने किस तरह कह देता कि तेरा पुत्तर ही जवाब देवेगा एगल सुनके संता ने किहा कि प्रमेशर दी किरपा नाड अते सादुआ दे सांग करके तेरे कर पुत्तर हुवेगा अते अर्थवी पुत्तर ही सुनावेगा एगल सुनके राजा खोशोया महात्मा दे बचना अनसार समय मताबक राजी दे कर लड़का पैदा हुया महल विच खुशिया दे लड़ू बंडे के दान कीते के राजे ने जोथशिया नो बलाके लड़के दी जनम कुंडली बारे पुछिया जोथशिया ने लगन देखके किहा के राजन तेरे पुतर दी अमर 11 साल 11 मेहने 11 दें दी होगी राजा सुनके हरानोया ते सोचन लगा के ऐनी शोटी अमर है राजे ने अपने पुतर नो तर्मशा एस्टर पड़ा उड़ी साधूँगा दी जमाद कोड़ पे जिया सोचन लगा के थोड़े समय बाद मरतां जानाई के सनतां ने वारद दिता के लम्मी उमर वाड़ा हो साधचरंजी वी उस वेड़े लड़के ने सनतां नू अपनी सारी वारता जो अपने पिता तो सुनी जी के तेरी उमर अैनी है सादुगा नू सनोना कीती संता ने कहा तेरी उमर एक सो साल वद जाएगी पाव 111 साल 11 महिने 11 दिन होएगी जदो संता ने वर दिना कीता ता राजे दा पुतर 12 साल उमर तक सादुगा दी सेवा वेची रहा 12 साल तो बाद अपने कारजदों परते आ ता राजा वेखे हरानू गया के तेरी उमर ता 11 साल 11 मिने 11 दिन दी सी जदो लड़के ने सारी वारता संता दी सेवा वारी दसी के संता दी सेवा करके वारनाड मेरी उमर सो साल वद गई है अते संता दी उपमादियां बियांत ही कहाणियां ते प्रमान सुनाई ता राजे नूं गुरू ग्रंसे महाराजि दी बानी तोक दे शर्दा बज्जी के वाक्या ही वेर संता धी महम कथन नहीं कर सागuez राजा संता धा सेवक बनके संता धी सेवा कर लग बया साद की उपमा ते हो गुणते दूर साद की उपमा रही परपूर सादुगां दी उपमा वडियाई तिनना गुणातों दूर परे है पाव रजो तमो सतो तों दूर है सादुगां दी उपमा वडियाई सारे व्यापकों के पारपूर लबा लब पारी परियोईया समारिया साद की सुबा का नाही अंत साद की सुबा सदा बे अंत सादुगां दी सुबा वडियाई दा अंत नहीं पाया जा सकदा सादुगां दी सुबा वडियाई सदा हमेशा ही बे अंत कि ये अंत तो रहत पाव बे अंत है साद की सोबा उचते उची साद की सोबा मूचते मूची सरेष्ट जना पाव संता दी सोबा वडियाई जो ब्रह्मा आदक उच उचे हन उना तोमी उची सरेष्ट है सादुगा दी सोबा ब्रह्मा मेहमा उ मूच वड़ियां तोमी मूची वड़ी है पाविस्थार वाले ब्रहमंडा अदक तोमी विस्थार वाली है माया दी अंच जो हिरनगर बादक है इशर्दा जो सुपन वस्थादा अब मानी है उस दे विस्थार तोमी विस्थार वाली उची है साद की सोबा साद बन आई नानक साद प्रभ पेद न पाई सादु महात्मा दी सोबा महात्मा नू ही बन आई है पाव पूरन रूप दे विच होर कोई नी जान दा सद गुरू जी कतन कर दे हन कि ये पाई प्रावो प्रभु हरी वाई गुरू ते साद संतां विच कोई पेद फरक नहीं पाव इको रूप हन सो एत्वों तक सा संग जी पावन अंग 272 तक साड़ी जो सत्वी अस्ट पदी संपूर्ण होई है सरल विचार दे सहत सो एत्वों तक सत्वी अस्ट पदी विच पूरे अख़ जो आए हन उ 999 अखर हन पैरावाले जिस विच रारे सोड़ा हन और कोल अखरे सस्ट पदी दे 985 हन वाहे गुरू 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 जी का खलसा वाहे गुरू जी की फते